हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे फिर से स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं Adani Power की कुछ एक खबर के बारे में, जो कि Demat से रिलेटेड खबर है और काफ़ी ज़्यादा यूट्यूब पे आजकल फैल भी रही है, यानी कि दो तीन ट्रेडिंग सेशन से वो बहुत ज़्यादा वायरल भी हो रही है वो खबर। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी इस जानकारी का सही आ, सही तरीके से एनालिसिस पता लग सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कुछ टाइम से मैंने काफ़ी यूट्यूब चैनल्स पे देखा है कि एक खबर बहुत ज़ोरों से फैल रही है कि लोगों के जो Demat में से जो Adani Power के शेयर हैं वो गायब हो रहे हैं। और मैंने भी एक दो मेरे पास भी क्वेरी आई थी, एक दो मेरे पास भी मैसेजेस आए थे कि आ, कि मेरे आ, मतलब जो व्यूअर्स हैं उन्होंने मेरे को मैसेज किया था कि जो Adani Power का जो शेयर है मेरे Demat में शो नहीं कर रहा है। तो मैंने उनको रिप्लाई जो दिया था वो सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। जो मामला है, मामला ये है कि देखिए क्या होता है, कभी-कभी कुछ ना कुछ टेक्निकल ग्लिच आ जाता है हर एप्लीकेशन के अंदर, चाहे एप्लीकेशन कोई भी हो। और उस ये जो जितनी भी ब्रोकिंग की एप्लीकेशंस होती हैं ये ऑनलाइन चलती हैं, ऑनलाइन ऑपरेट होती हैं। तो इनमें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा एकदम से लोड प्रेशर रहता है। बहुत सारे लोग होते हैं जिनके पास मतलब फ़ोन में एप्लीकेशन खुली होती है या फिर हम कह सकते हैं कि आ, नेट लैपटॉप पे खुली होती है। तो मतलब एक ही टाइम में बहुत सारे लोग इसको ऑपरेट कर रहे होते हैं। तो जब मतलब इतने बड़े लेवल पे लोग किसी एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन को ऑपरेट करते हैं तो क्या होता है कभी-कभी उसमें टेक्निकल ग्लिच आ जाता है। जैसे मैं अगर एंजल ब्रोकिंग की बात करता हूँ तो पिछले अगर दो तीन महीने पहले बात करता हूँ तो दो तीन महीने पहले एंजल ब्रोकिंग में इस तरह से एक ग्लिच आया था कि मतलब आप trading नहीं कर सकते थे। तो उसके लिए भी काफ़ी जो है एंजल ब्रोकिंग ने एकदम से वर्क स्टार्ट कर दिया था कि एप्लीकेशन में क्या ग्लिच आया है। और उस टाइम पे कुछ आपके शेयर भी नहीं शो हो रहे थे, आपका जो डेटा लिस्ट है, आपकी जो व्यू लिस्ट है वो भी शो नहीं हो रही थी उस टाइम पे। और एक बार का मैं मामला ऐसा भी बताता हूँ आपको कि एक बार एन एन एस सी और बी एस सी पे भी ग्लिच आ गया था। और वो ग्लिच ऐसा था, मीन्स ऐसी टेक्निकल प्रॉब्लम आई थी कि एन एस सी और बी एस सी पे जो trading थी मतलब करीबन एक दो घंटे के लिए बंद हो गई थी। ये करीबन छः सात महीने पहले की बात है। तो तब क्या हुआ था कि N S C B S C का जो एक दो घंटे का उस वो जो ट्रेडिंग सेशन था वो फिर साढ़े तीन बजे के बाद वो ट्रेडिंग सेशन दिया गया था। मीन्स जो एक दो घंटे में उस टाइम पे आप trading नहीं कर पाए थे तो वो साढ़े तीन बजे के बाद मतलब पाँच साढ़े पाँच बजे तक ट्रेडिंग सेशन चला था। तो वो मतलब मैंने अपनी ज़िंदगी में छः से सात सालों मेरे को इस करियर में हो चुके हैं, तो छः से सात सालों में मैंने वो पहली बार ऐसा टेक्निकल ग्लिच देखा था। और trading जो चली थी पाँच साढ़े पाँच बजे तक चली थी इसके अंदर। तो देखिए जब N S C, B N S C, N S C और बी एस सी पे ग्लिच आ सकता है, कोई ना कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये आपकी एप्लीकेशन भी कोई ज़्यादा बड़ी इतनी पावरफुल नहीं है कि उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
तो लोगों का जो वीडियो में मैंने दो चार वीडियो देखी हैं, उन्होंने थंबनेल भी इस तरह से लगाए हुए थे कि Adani Power के शेयर एकदम से गायब हुए, Adani Power में फ्रॉड आया, ये वो, इस तरह से काफ़ी सारी न्यूज़ फैल रही है। तो आपको क्या करना है कि इस तरह की जो न्यूज़ है उनसे बच के रहना है और आप मतलब भ्रमित ना हो। बहुत से लोगों का काम होता है कि अपनी वीडियो को चलाने के लिए बस लोगों में भ्रम फैलाना होता है, बस ये ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आए, इस तरह से मतलब उनका जो काम होता है ये होता है और उनकी ज़्यादा वीडियो वायरल हो। तो आपको इस तरह की वीडियो अगर मान के चलो देखते भी हैं आप, मैं ये नहीं कहता आप देखिए मत, आप देखिए, लेकिन उस आ, मतलब कोई आप उससे ना डिसीज़न मत लीजिए कि ऐप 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 इंस्टॉल अनइंस्टॉल करें या फिर आप ऐप को चेंज करें, स्विच करें, या फिर मतलब मैं मेरा कहने का मीनिंग ये है कि आप जहाँ हैं, जहाँ कंफर्टेबल फील करें, जिस भी ऐप पे, जिस भी प्लेटफॉर्म पे, वहीं रहिए, क्योंकि ज़्यादा आप ऐप भी दूसरा दूसरा यूज़ करेंगे तो आपको वहाँ पे दिक्कत आएगी। तो जो इस वीडियो को बनाने का मकसद था वो यही था कि जो लोगों के Demat में अकाउंट में Demat अकाउंट में जो शेयर्स Adani Power के शो नहीं हो रहे हैं या फिर किसी भी कंपनी के शो नहीं हो रहे हैं, तो आप ऐसे कर सकते हैं कि आप अपनी ऐप को अनइंस्टॉल, पहले आप अपने जो ऐप है आपका पासवर्ड वगैरह है और जो आपका आईडी है वो एक पेपर पे लिखें ताकि आप फॉरगॉट ना हो पाएँ या भूल ना पाएँ। तो एक पेपर पर लिखने के बाद ऐप को अनइंस्टॉल कीजिए और फिर दोबारा से इंस्टॉल कीजिए, लॉगिन कीजिए, फिर आपकी जो ऐप है वो ठीक ढंग से चल जाएगी और फिर आपका जो जो शेयर शो नहीं हो रहे हैं तब वो शो हो जाएंगे। इन केस आप ऐप अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करके देखते हैं तब भी शो नहीं होता है, तो फिर आप कुछ मत कीजिए, सिर्फ आप अपने ब्रोकर को एक बार कांटेक्ट कीजिए, जो भी आपका ब्रोकर है, मीन्स ऑनलाइन उनके नंबर मिल जाते हैं, तो आप उनको कांटेक्ट कीजिए और उनको कांटेक्ट करने के बाद आप अपना मतलब कि जो है आप अपनी क्वेरीज़ को सॉल्व कीजिए। और किसी भी यूट्यूबर कोई भी आपको वीडियो किसी तरह की कोई गलत इन्फॉर्मेशन देता है तो उसके चक्कर में आपको नहीं पड़ना है और बिल्कुल सेफ trading करनी है। बस ये मेरा पर्पस था, ये मेरा मकसद था इस वीडियो को बनाने के लिए। और इस तरह की जो वीडियो आती हैं जो भ्रमित करती हैं लोगों को, इस तरह की वीडियो से आप हमेशा दूर रहें, क्योंकि इन लोगों का काम होता है कि व्यू ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना, तो आपको उस चक्कर में नहीं आना है। आप देख भी लेते हैं तो कोई डिसीजन लीजिए मत। और मैं जितने भी मेरे व्यूअर इस वीडियो को देख रहे हैं, बस मैं उनसे ये एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आ, मतलब आप इस वीडियो को वायरल नहीं कीजिए। मैं मेरा मकसद ये नहीं कि वीडियो वायरल हो, मेरा सिर्फ ये मकसद है कि जो भी स्टॉक मार्केट में काम करते हैं, आपके कोई फ्रेंड हैं, आपके कोई रिश्तेदार हैं, आपके कोई रिलेटिव्स हैं, आपके कोई कज़न्स हैं, तो उनको सिर्फ ये वीडियो शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी सही इन्फॉर्मेशन मिल सके। क्योंकि मेरा जो मकसद है इस वीडियो को बनाना वो सिर्फ ये है कि आपको एकदम सही और सटीक आपको राय और आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके और आप किसी भी तरह के कोई भ्रम में ना रहें। तो इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ और अपने कज़न्स के साथ शेयर करें जो भी शेयर मार्केट के अंदर या स्टॉक मार्केट के अंदर काम करते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम आपके लिए इसी तरह से नई नई स्टडीज़ और नई नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाते रहते हैं। और आप हमारे साथ Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जो Telegram का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।